Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, हेमंत एलपी चैनल में आपका स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों, हमने पहले वीडियो में पूरा शिक्षण के बारे में जानकारी ले लिया है कि शिक्षण आखिरकार होता क्या है। अब इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे शिक्षण कौशल, यानी ऐसे स्किल्स स्किल्स यानी कौशल जिसका प्रयोग शिक्षक अपने शिक्षण कार्य को प्रभावशाली बनाने के लिए करता है। जैसे आपने पीछे पढ़ा होगा शिक्षण तकनीकी, श्रव्य दृश्य दृश्य श्रव्य तकनीकी के द्वारा शिक्षक अपने जो है शिक्षण कार्य को प्रभावशाली बनाता है। लेकिन अगर मान लीजिए शिक्षक जो है वो शिक्षण तकनीकी का प्रयोग नहीं कर रहा है, तब अपने शिक्षण को कैसे प्रभावशाली बना सकता है, उसी को शिक्षण कौशल कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे शिक्षण कौशल का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि बच्चा तत्पर रहे पढ़ने के लिए, उसका मन उसमें लगे। अब आप कह सकते हैं कि अपने शिक्षण को प्रभावशाली बनाने की कला ही शिक्षण कौशल है। ठीक है, इसके अलावा देखिए शिक्षण की प्रक्रिया में तीन अंग होते हैं। हमने बताया है कि शिक्षा शिक्षण जो है त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, तो इसमें तीन अंग होंगे। पहला होगा शिक्षक, दूसरा होगा पाठ्यक्रम और तीसरा होगा शिक्षार्थी। इसके बारे में आगे हम लोग पूर्ण रूप से डिटेल बातें करेंगे। लेकिन प्रमुख अंग केवल दो होते हैं, एक होता है सीखने वाला और एक होता है सिखाने वाला। प्रमुख अंग अगर पूछेगा तो केवल दो होते हैं, जो एडम्स ने बताया है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए एलन गेज ने एलन गेज ने क्या कहा है? एलन गेज ने भी यही कहा है कि शिक्षण कौशल या teaching skills केवल एक इंस्ट्रक्शन देना है। मतलब ऐसा इंस्ट्रक्शन दीजिए जिसके कारण आपका शिक्षण जो है पूर्ण रूप से प्रभावशाली हो, बच्चों को पढ़ने में मज़ा आए। तो आप कह सकते हैं कि शिक्षण कौशल में क्या-क्या किया जाए ताकि बच्चों को पढ़ने में रुचि उत्पन्न हो, बच्चे पढ़ने के लिए तत्पर हों। तो एक बात भाटिया ने कहा है कि तत्परता या किसी कार्य के लिए तैयार या तत्पर होना युद्ध पर आधा विजय पा लेना है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि आप केवल UPTET पास करने के लिए तैयार हो जाइए कि मैं तैयारी करूँगा, चाहे जो होगा देखा जाएगा, तो वहाँ आप जान लीजिए कि 50 परसेंट विजय यानी 50 परसेंट जीत आपने पहले से ही प्राप्त कर ली। आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो आप कहाँ पे पहुँच जाएँगे, हंड्रेड परसेंट जीत पर। तो यह एक केवल इंस्ट्रक्शन है। एलन गेज ने कहा है कि यह एक इंस्ट्रक्शन है, अनुदेशात्मक क्रिया है, इंस्ट्रक्शन है, मार्गदर्शन है, निर्देशन है, जिसके द्वारा एक बालक को तत्पर किया जाता है, उसे एक्टिव किया जाता है, उसे सक्रिय किया जाता है, ताकि बालक जो है पढ़ने में रुचि ले और बालक के व्यवहार में वांछित परिवर्तन आए, उत्सुकता जागृत, निर्देशित, पुनर्बलित हो सीखने और सिखाने के लिए। तो देखिए दोस्तों, शिक्षण कौशल या सूक्ष्म शिक्षण में सबसे पहला जो कौशल है वह है प्रस्तावना कौशल। अब देखिए दोस्तों, प्रस्तावना कौशल आपने एग्जाम जब आपने लेसन प्लान बनाया होगा तो उसमें अच्छे से देखा होगा कि प्रस्तावना कौशल होता क्या है। उसमें दोस्तों देखिए, तीन प्रश्न कम से कम, अधिक से अधिक पांच प्रश्नों को दिया जाता था, जो पूर्व ज्ञान पर आधारित होता था और जो आपकी टॉपिक होता था उसी के उद्देश्य की पूर्ति करता था। और इस प्रस्तावना कौशल का प्रयोग इसीलिए किया जाता था ताकि बच्चे प्रेरणा एवं रुचि लें और ऐसा ऐसा क्वेश्चन उसमें जोड़ा जाता था जो जीवन से संबंधित हो। ठीक है दोस्तों, देखिए प्रस्तावना कौशल, इससे बच्चे सीखने के लिए तत्पर हो जाते हैं, इससे बच्चे सीखने के लिए तत्पर हो जाते हैं। जब आप आते ही दो तीन प्रश्न पूछते हैं तो बच्चों के अंदर एक भूमिका बनती है। यानी कभी भी लेसन जो है डायरेक्ट मत पढ़ाइए, एक भूमिका बनाइए, दो तीन प्रश्न पूछिए जो कि पूर्व ज्ञान पर आधारित हो और जिस चैप्टर को आप पढ़ाने जा रहे हैं उसके उद्देश्य की पूर्ति करता हो और ताकि बच्चे के अंदर रुचि उत्पन्न हो, उसी को प्रस्तावना कौशल कहते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपने बच्चे को पूर्व ज्ञान पर आधारित प्रश्न पूछा तो बच्चा जो है आपको जवाब देगा, आपको जवाब देगा क्योंकि वह पहले से जान रहा है, तो उसको लगेगा कि हाँ यार मुझे कुछ आ रहा है, मुझे भी पढ़ने में मज़ा आएगा, जल्दी जल्दी सर जी पढ़ाएं। तो ये चीज़ होता है ज्ञात से अज्ञात की ओर, उदाहरण से नियम की ओर, ये सब जो है सूत्र का प्रयोग आप पूर्व ज्ञान में कर सकते हैं। और देखिए जो भी टॉपिक आप पढ़ा रहे हैं उसका एक उद्देश्य होना चाहिए। क्या होना चाहिए? उद्देश्य होना चाहिए। जैसे आज से आप जैसे मान लीजिए उद्देश्य है, आज हम आप लोगों को गिनती सिखाएंगे, तो उसका उद्देश्य क्या होगा, आज से आप सभी खिलौनों को गिन सकते हैं। और ऐसी प्रस्तावना बनानी चाहिए जिसमें बच्चा मोटिवेट हो, उसके अंदर रुचि जागृत हो। जैसे उदाहरण पूर्व ज्ञान पर आधारित इस तरीके की प्रस्तावना बनानी चाहिए और वह जीवन से संबद्ध हो। जैसे गिनती, वर्णमाला, ये सब क्या है, गिनती, वर्णमाला, जोड़ घटाना, गुणा भाग, ये सब जीवन से संबंधित चीज़ें हैं। आप एक बार पढ़ाएंगे तो जीवन भर कार्य करता है। उसके बाद दोस्तों देखिए दूसरा कौशल है उद्देश्य कौशल। जैसे अभी हमने आपको बताया कि उद्देश्य आपका फिक्स होना चाहिए। जब आप शिक्षण कर रहे हैं, टाइपिंग अगर आपको सिखाना है, बालक अगर टाइपिंग सीख ले रहा है तब तो आपके उद्देश्य की पूर्ति हो गई, और अगर नहीं सीख पा रहा है तो आपका शिक्षण ही बेकार है, क्योंकि उद्देश्यों की पूर्ति नहीं हो पा रही है। तो उद्देश्य कौशल होना बहुत आवश्यक है, तभी शिक्षण कार्य सही दिशा में चल सकता है। तो इसमें पहला है तात्कालिक उद्देश्य, दूसरा है शैक्षिक उद्देश्य, तीसरा है दीर्घकालिक उद्देश्य और चौथा है व्यवहारिक उद्देश्य। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, तात्कालिक उद्देश्य वह होता है जो तत्काल तत्काल उस उद्देश्य की पूर्ति किया जाए। जैसे मान लीजिए आपको गिनती पढ़ाया जा रहा है और तुरंत कहा जाए कि आप गिनिए एक दो तीन खिलौना है तुरंत, तो उसे तात्कालिक उद्देश्य कहेंगे, जो कक्षा शिक्षण में ही उसे तुरंत जो है क्या कर दिया जाए, उसकी पूर्ति कर दिया जाए। उसका बाद दूसरा है शैक्षिक उद्देश्य, मतलब ये भी तो वही है, तात्कालिक उद्देश्य भी शैक्षिक उद्देश्य हो सकता है। जैसे मान लीजिए आपने कक्षा में पढ़ाते पढ़ाते कहा कि गिनती आप जान जाए, जान सकेंगे, आज जो है मैं जो पढ़ा रहा हूँ चालीस मिनट के क्लास में आप एक से सौ तक गिनती जान सकेंगे, तो यह कैसा उद्देश्य है, शैक्षिक उद्देश्य है। दीर्घकालिक उद्देश्य, जैसे आप गिनती सिखा रहे हैं तो वह पूरी ज़िंदगी भर काम आएगा, ऐसे उद्देश्य जो पूरी ज़िंदगी भर काम आए उसे दीर्घकालिक उद्देश्य कहते हैं। व्यवहारिक उद्देश्य मतलब जैसे आपको खिलौना क्रम से लगाना है, खिलौना गिनना है, कुछ और कार्य करना है, तो आप क्या करें, उसे आराम से कर ले जाएं, उसी को व्यवहारिक उद्देश्य कहते हैं। व्यवहारिक उद्देश्य को गतिविधि आधारित उद्देश्य भी कहते हैं। जिसको करके स्वयं पूरा किया जाए उसी को व्यवहारिक या गतिविधि आधारित उद्देश्य कहते हैं। तीसरा कौशल आ जाता है व्याख्या कौशल। दोस्तों देखिए, एक शिक्षक है, उसे अपने शिक्षार्थी को व्याख्या देने आनी चाहिए और व्याख्या ऐसी होनी चाहिए कि जो बहुत ही सरल हो, उदाहरण पर आधारित हो, क्लिष्ट शब्दों की व्याख्या अलग से की जाए और मुश्किल बिंदुओं पर अतिरिक्त व्याख्या किया जाए। कहने का मतलब ये है, अगर आपको हिंदी पढ़ाया जाता और हिंदी में बताइए शुद्ध व्याकरण का प्रयोग किया जाता, शुद्ध व्याकरण का प्रयोग करने का मतलब ये है कारक जैसे लगाना है, साधक है तो भैया तृतीया विभक्ति, और ऐस कारक है, अलंकार है, छंद है, एकदम अच्छे से प्रयोग किया जाए। या मैं बाल मनोविज्ञान ही पढ़ा रहा हूँ तो बाल मनोविज्ञान शुद्ध भाषा बाल मनोविज्ञान का प्रयोग किया जाए तो क्या आपको वह व्याख्या समझ में आएगी? नहीं। तो शिक्षक के अंदर व्याख्या कौशल होनी चाहिए जिससे आपके अंदर और उस छात्र के अंदर का कम्युनिकेशन या संप्रेषण बना रहे, जो आप पढ़ाएँ उस बच्चे को समझ में आ जाए। चाहे आपको चाहे जैसे सरल करके पढ़ाना हो, किताबी भाषा में आपको नहीं पढ़ाना है। रस छंद अलंकार टाइप पढ़ाएँगे तो बालक कुछ नहीं सीख पाएगा। आपको अपने भाषा में बताना है, चाहे आप हिंदी में बताइए, चाहे भोजपुरी में बताइए, चाहे लोकल भाषा में बताइए, लेकिन सरल होना चाहिए। <coughs> और उदाहरण का प्रयोग कर करके व्याख्या दीजिए। कोई भी टॉपिक पढ़ाइए तो उस पर उदाहरण का प्रयोग कर करके व्याख्या दीजिए। जैसे मैंने कल ही आपको संज्ञान पढ़ाया था, तो संज्ञान और संवेग में मैंने बताया था, उदाहरण केवल एक दिया कि होशो हवास, यानी अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करते हैं, होशो हवास। और संवेग में हमने बताया कि फ़ोन करके क्या किया, गाली दे दिया। तो उदाहरण हमेशा देते रहना चाहिए, चाहे आप लिखाइए उसको चाहे ना, लेकिन व्याख्या ऐसा दीजिए ताकि बच्चे को समझ में आ जाए। और क्लिष्ट शब्दों की व्याख्या, देखिए कठिन शब्दों की व्याख्या जो है अलग से करिए। कुछ ऐसे चीज़ आते हैं जैसे पुनर्बलन, तो पुनर्बलन आ गया मान लीजिए कहीं, तो उसकी व्याख्या आप अलग से करिए कि बच्चों पुनर्बलन होता है मतलब क्या होता है। उसके बाद देखिए मुश्किल बिंदुओं पर अतिरिक्त व्याख्या कीजिए। मुश्किल बिंदुओं पर आपको क्या करना है, अतिरिक्त व्याख्या करना है। जैसे मान लीजिए संज्ञान आपको एक बार समझ में नहीं आया तो मेटा संज्ञान कैसे समझ में आएगा, तो संज्ञान समझ में नहीं आया तो पहले आप संज्ञान समझ जाइए, फिर मेटा संज्ञान नहीं समझ में आया तो उसको उस पर अतिरिक्त जोर दीजिए। उसके बाद दोस्तों देखिए दृष्टांत कौशल, मोस्ट इम्पोर्टेंट कौशल कौन सा, दृष्टांत कौशल। तो दृष्टांत कौशल का मतलब होता है दृष्ट मतलब देखी हुई चीज़ों का ही उदाहरण दीजिए, देखी हुई चीज़ों का ही उदाहरण दीजिए। यानी उदाहरण हमेशा हमेशा कैसा होना चाहिए, मूर्त उदाहरण होना चाहिए। उदाहरण हमेशा कैसा होना चाहिए, मूर्त होना चाहिए, सरल होना चाहिए, स्थानीय या लोकल होना चाहिए, पूर्व ज्ञान पर आधारित होना चाहिए और जीवन से जुड़ा हुआ होना चाहिए। जैसे मान लीजिए आप जल प्रदूषण पढ़ा रहे हैं तो क्या आप दिल्ली की यमुना का उदाहरण देंगे? नहीं, तब तो यह सरल नहीं रह जाएगा। तो आपको क्या करना है, गांव की नाली का उदाहरण देना है, जिसको बच्चा देखा भी है, वह उसके लिए सरल भी है, वह लोकल भी है, पूर्व ज्ञान से जुड़ा भी है और जीवन से भी जुड़ा हुआ है। अब देखिए जीवन से जुड़ा हुआ उदाहरण कैसे, कक्षा पाँच में आप लोग सवाल लगाते हैं तो उसमें दिया रहता है।
कि राम ने श्याम को पाँच टाफियाँ दी, दिया रहता है कि नहीं? राम ने श्याम को पाँच टाफियाँ दी, राम ने श्याम को पाँच किताबें दी हैं, लेकिन राम ने श्याम को पाँच फ्लैट दिया, कभी ऐसा नहीं लिखा मिलेगा, क्योंकि फ्लैट के बारे में बच्चा नहीं जान रहा है, वह उसके जीवन से जुड़ा हुआ अभी नहीं है। इसलिए बालक जो है अभी भी क्या उसको दृष्टांत कौशल यानी जो चीज़ें देखा है उसी के आधार पर उसको उदाहरण आपको देना है, तो यह होता है दृष्टांत कौशल। उसके बाद देखिए दोस्तों अगला कौशल है सक्रियशीलता का कौशल। सक्रियशीलता का मतलब ये है शिक्षक है और शिक्षार्थी है, दोनों के बीच में इंटरैक्शन होना ही क्या कहलाता है, सक्रियशीलता। यानी अगर शिक्षक प्रश्न पूछ रहा है तो शिक्षार्थी को बताना चाहिए, शिक्षार्थी प्रश्न पूछ रहा है तो शिक्षक को बताना चाहिए। तो एक दूसरे क्या रहेंगे, हमेशा सक्रिय रहेंगे। यहाँ पे शिक्षक के पीएचडी का ज्ञान मायने नहीं रखता, वह ऐसा होना चाहिए कि बच्चे में सहभागिता बनाए रखे और सक्रिय बनाए रखे। यानी सहभागिता का मतलब ये है, सह माने साथ साथ भाग ले, साथ साथ भाग ले। कुछ शिक्षक ऐसे होते हैं कि जो कहते हैं, जैसे यहाँ पर भी कुछ शिक्षक ऐसे आए थे जिन्होंने कहा कि बच्चों से मिलना घुलना नहीं चाहिए, लेकिन मेरा मत अलग है, मेरा मत अलग है। कुछ उन्होंने कहा कि अगर बच्चों से मिलेंगे घुलेंगे तो पीठ पीछे आपकी बुराई करेंगे। अरे भाई, बुराई करेंगे तो ठीक है, लेकिन सीखेंगे भी तो, सीखेंगे भी तो आगे जाके अपने बच्चों से घुल मिल के अगर व्यवहारिक रूप से सहयोग और सौहार्द के रूप से अगर वह शिक्षण कार्य कर रहे हैं तो उपयोगी होगा कि एकदम पूरा परंपरावादी रूढ़िवादी शिक्षक की तरह आए, पूरा व्याख्या दिए चल दिए तब होगा। नहीं, मेरा यह मानना है कि सहभागिता होनी चाहिए, ये चीज़ सही है। अगर शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच में सहभागिता होगा तभी शिक्षक अच्छे से शिक्षार्थी को सिखा सकता है और शिक्षार्थी शिक्षक को। ठीक है, अगर आप आपसे मैं बहुत टाइट होकर बात करूँगा तो कभी आप फीडबैक ही नहीं दे पाएंगे कि अरे सर आप सही नहीं पढ़ाते हैं, अरे सर आप सही पढ़ाते हैं। फीडबैक तभी आप दे पाएंगे जब हमसे घुले मिले रहेंगे। इसके अलावा देखिए, सक्रिय बालक कब रहेगा? विचार प्रकटीकरण का मौका देना।
विचार प्रकटीकरण का मौका देना। शिक्षक को शिक्षार्थी को विचार प्रकटीकरण का मौका देना चाहिए, चाहे वह आपका जैसे कोई कार्यक्रम हो, दीपावली का कार्यक्रम हो, होली का कार्यक्रम हो, भाषण देने की, सेमिनार देने का, ये सब सिस्टम जो है होना चाहिए, तभी बालक सक्रिय रहेगा। रुचि जागृत करनी चाहिए। अगर बालक पढ़ने में मान लीजिए पढ़ नहीं पा रहा है तो उसको पहचानना चाहिए, उसके निदान करना चाहिए, उसके बाद उसका उपचार करके उसके अंदर रुचि जागृत करना चाहिए। और देखिए प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण बहुत अच्छा होना चाहिए। जो प्रस्तुतिकरण का मतलब क्या है, प्रस्तुत करना यानी संप्रेषण, आपके और छात्र के बीच का संप्रेषण जो होना चाहिए बहुत ही अच्छा होना चाहिए, क्योंकि संप्रेषण अगर होगा तभी शिक्षण कार्य सही है। संप्रेषण अगर नहीं होगा, मैं जो पढ़ा रहा हूँ आप लोग नहीं समझेंगे तो शिक्षण कार्य सही नहीं होगा। उसके बाद उद्दीपन परिवर्तन कौशल, मोस्ट इम्पॉर्टेंट कौशल, उद्दीपन परिवर्तन कौशल क्यों होता है? ध्यान, कक्षा का ध्यान केंद्रित करने के लिए। जैसे मैं यहाँ पे हूँ, कभी-कभी यहाँ पे हम पढ़ाते रहते हैं, वहाँ पे कोई कुछ करता रहता है, कोई कुछ करता रहता है, कोई किसी से बात करता रहता है, तो वहाँ पे हमको प्रयोग करना पड़ता है उद्दीपन परिवर्तन कौशल। यानी अगर आपको बच्चों, बच्चे बोर हो रहे हैं तो बीच-बीच में आपको क्या करते रहना चाहिए, बच्चों को हंसाते रहना चाहिए। कुछ समय बाद विषय वस्तु बदल देनी चाहिए और विषय वस्तु के आधार पर भाव प्रकट करना चाहिए और बच्चे के भ्रम को दूर करना चाहिए। अर्थात कहने का मतलब ये है, अगर करुण रस हम पढ़ा रहे हैं, जैसे मान लीजिए उस दिन बात हुई कि मोनी की माताजी का निधन हो चुका है, तो मोनी को उस दिन उनके माताजी, उनकी माताजी याद आ गई थी। तो उद्दीपन परिवर्तन कौशल यही कहता है कि वहाँ पे आप हंसिए मत। लेकिन हम लोग जो भी लोग थे, कुछ लोगों की वजह से हम लोग हंसे उस दिन, और उस दिन मैं बहुत टेंशन में था कि मतलब हमारे अंदर यह कमी है। इससे मैं सीखा आप लोगों से कि देखिए यहाँ पर भी हमको मतलब जैसे चाहे जैसी प्रवृत्ति आपको हो, बार-बार आप हंसने वाले हो, बार-बार आप कैसे भी हो, लेकिन वहाँ पे आपको हंसना नहीं है। जहाँ पर ऐसे जैसे मान लीजिए आप करुण रस पढ़ा रहे हैं तो वहाँ शोक, ठीक, और एक है उत्साह रस मतलब वीर रस, तो वीर रस पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पे आपको वीरता प्रकट करनी है। और अगर आप पढ़ा रहे हैं मान लीजिए हास्य रस, तो वहाँ पे आपको हंसना है, ठीक है। तो जिस प्रकार की विषय वस्तु को आप उठाए हैं वैसा ही भाव प्रकट करिए। ये नहीं कि विषय वस्तु है, किसी की माँ मर गई है और सभी लोग हंस रहे हैं, ये चीज़ें गलत हैं। गलत हैं कि नहीं गलत है? गलत है। तो उद्दीपन परिवर्तन कौशल एक शिक्षक में ज़रूर होना चाहिए। आज के बाद ये चीज़ आप लोग भी जान लीजिए और आज के बाद ये चीज़ हम भी जान ले रहे हैं, ठीक है। क्योंकि शिक्षण कार्य सीखना और सिखाने की प्रक्रिया ही है। आप लोगों से मैं सीख रहा हूँ और मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ, और जब तक दोनों की सहभागिता नहीं रहेगी तब तक शिक्षण कार्य कभी पूरा नहीं हो सकता है। इसलिए सहभागिता बनाए रखना चाहिए, ठीक है। अब बीच बीच में हंसाते रहना चाहिए, जैसे हम हंसाते हैं बीच बीच में, जैसे सर जी पेज भर गया, सर जी पेज भर गया, नक्शा कहाँ बनाए, बेंच पर बना दीजिए, ठीक, म्याऊं म्याऊं, ठीक। तो इस तरीके से बीच बीच में क्या करना चाहिए, हंसाते रहना चाहिए। कुछ समय बाद विषय वस्तु बदल देना चाहिए, जो टॉपिक हो कुछ समय बाद उसको क्या करना चाहिए, चेंज कर देना चाहिए। तो मैं इसीलिए शॉर्ट टॉपिक उठाता हूँ, जैसे शिक्षण का मतलब जैसे पहले मैंने आपको पूरा विचारक पढ़ा दिया तो एक विचारक दूसरा विचारक तुरंत विषय वस्तु बदलता था। उसके बाद चैप्टर पढ़ाया तो देखिए कितना छोटा चैप्टर हो गया, नहीं तो केवल बुद्धि में पता नहीं कितने लोग आते, विषय वस्तु जल्दी जल्दी चेंज नहीं होता तो आपको कुछ नहीं समझ में आता और बच्चे के भ्रम को दूर करना चाहिए। इसके बाद एक आता है प्रश्न कौशल। क्या आता है? प्रश्न कौशल। तो दोस्तों देखिए प्रश्न कौशल क्या होता है, जैसे मान लीजिए शिक्षक शिक्षार्थी से, शिक्षार्थी शिक्षक से प्रश्न अगर पूछ रहा है तो प्रश्न सरल होने चाहिए, क्योंकि बच्चा छोटा है, स्पष्ट होने चाहिए, छोटे होने चाहिए और विषय वस्तु से जुड़े हुए होने चाहिए। जैसे मैं मान लीजिए पढ़ा रहा हूँ बुद्धि और आप लोग पूछ ले रहे हैं कि व्यक्तित्व, तो वहाँ पे थोड़ा समस्या होता है। या मैं पढ़ा रहा हूँ बुद्धि और आप लोगों से पूछ रहा हूँ व्यक्तित्व, तो वो तो मान लीजिए टेस्ट लेना अलग चीज़ है, लेकिन जो है <coughs> विषय वस्तु जुड़ा क्वेश्चन पूछना अलग चीज़ है। उसके बाद दोस्तों देखिए सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ आना है पुनर्बलन कौशल। पुनर्बलन कौशल का प्रयोग जो है शिक्षक पुनः बल प्रदान करने के लिए देता है। जैसे मान लीजिए कोई छात्र सीख रहा है, कोई छात्र क्या कर रहा है, सीख रहा है और सीखने में उसके कमी आ जा रही है, तो पुनर्बलन एक ऐसी क्रिया है जो छात्रों की अनुक्रिया की संख्या को बढ़ा देता है। अनुक्रिया सीखने की प्रक्रिया में गतिशीलता प्रदान करता है और पुनर्बलन या प्रबलन का सिद्धांत सबसे पहले हल ने दिया है। किसने दिया है?
हल ने दिया। जैसे मान लीजिए बालक बहुत नीरस हो रहा है, कर तो रहा है लेकिन एकदम पूरा नीरस हो जा रहा है, अरे सर क्या पढ़ा रहे हैं, तो क्या करेगा बालक? कोई भी सवाल वह लगाया, कोई भी सवाल लगाया तो आप उसे, अरे यार शाबाश, बहुत अच्छा, तुम बहुत आगे जाओगे बच्चे, एकदम सही सही मार्ग पे चल रहे हो, एकदम बेस्ट हो तुम, लो तुम्हें एक पेन मैं अपनी तरफ से देता हूँ, लो ले जाओ और अच्छे से पढ़ो, ठीक। तो वहाँ पे क्या होगा, बालक अरे यार सर जी मेरी ऐसी बड़ाई कर रहे हैं, इसका मतलब कि मैं पढ़ सकता हूँ, मैं पढ़ने में तेज हूँ, तो वह और तेज पढ़ने लगेगा, यानी अपनी अनुक्रिया को क्या करेगा, बढ़ा देगा। लेकिन एक चीज़ आप लोग जान लीजिए कि जो होता है पुनर्बलन वो दो प्रकार का होता है, एक सकारात्मक और एक नकारात्मक। और सकारात्मक में भी शाब्दिक अशाब्दिक होगा और नकारात्मक में भी शाब्दिक अशाब्दिक होगा। सकारात्मक पुनर्बलन में शाब्दिक या मौखिक में शाबाश शाबाश, बहुत अच्छा, बहुत ठीक, गुड गुड गुड। अमौखिक होगा शाब्दिक और मौखिक होगा अशाब्दिक, ठीक है। शाबाश शाबाश, अच्छा ठीक, बहुत बढ़िया, आगे बताओ आगे बताओ आगे बताओ बेटा। तो ये चीज़ें होती हैं शाब्दिक सकारात्मक पुनर्बलन। आवाज़ आई, सकारात्मक पुनर्बलन। अशाब्दिक, देखिए यहाँ पे शाब्दिक के नीचे मौखिक नहीं लिखना चाहिए, शाब्दिक के नीचे अमौखिक होना चाहिए और अशाब्दिक के नीचे मौखिक होना चाहिए। तो अशाब्दिक सकारात्मक क्या है? स्वीकृति में ऐसे सिर हिला, ठीक है, बहुत सही, पीठ थपथपाना, ठीक। तो ये सब क्या है? अशाब्दिक सकारात्मक पुनर्बलन। अब नकारात्मक पुनर्बलन में शाब्दिक में क्या करेंगे? हाँ, गलत है, असत्य है, एकदम गलत है, तुम लोग यार कैसे सवाल लगाते हो, इतने अच्छे से पढ़ाए हैं लेकिन तब भी गलत है। तो ये जो हुआ नकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन। अशाब्दिक में गुस्सा करना, आंखें निकालना, ये सब जो होता है अशाब्दिक नकारात्मक पुनर्बलन होता है। अब देखिए दोस्तों, अच्छे शिक्षक के गुण क्या होने चाहिए, शिक्षक के पास कौन-कौन से गुण होने चाहिए। तो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट होना चाहिए कि शिक्षक जो होना चाहिए धैर्य एवं दृढ़ता का गुण उनमें होना चाहिए। जैसे बालक बहुत छोटा रहता है भाई, वह बहुत बहुत बदमाशी करता है, बहुत बदमाशी करता है, तो आपको वहाँ पे पीएचडी की डिग्री वहाँ पे नहीं दिखानी है कि मैं पीएचडी किया हूँ, तुम शांत रहो। उसको धैर्य एवं दृढ़ता के साथ उसको संभालना है आपको, और आपको पूरा बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए कि कैसे कैसे उसकी शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास और कैसे कैसे उसका विकास हो रहा है, कैसे कैसे क्या हमको पढ़ाना है।
विषय वस्तु का ज्ञान भी होना आवश्यक है। विषय वस्तु में प्रवीण होना चाहिए। जैसे जो विषय अगर हिंदी पढ़ा रहा है तो हिंदी में प्रवीण, और इंग्लिश पढ़ा रहा है तो इंग्लिश में प्रवीण। अगर प्रवीण नहीं है तो वह अपने किसी भी किताब की सहारा ले सकता है, लेकिन बच्चे को कभी गलत नहीं पढ़ाना है उसको। अगला है प्रभावी नेतृत्व। मतलब जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे हम आ जा रहे हैं तो ऐसा नेतृत्व होना चाहिए कि बच्चे उसका आदर सम्मान करें, कक्षा में जाते ही खड़े हो जाएं, ये सब होना चाहिए प्रभावी नेतृत्व। ठीक है, समायोजन, जैसे कक्षा में कुछ तेज़ लड़के होते हैं, कुछ कमज़ोर लड़के होते हैं, कुछ बहुत तेज़ होते हैं, यानी प्रभावशाली, जड़ बुद्धि, मंद बुद्धि, सभी प्रकार के बालक होते हैं। तो उनके बीच में अपने आप को धैर्य और दृढ़ता के साथ समायोजन करने की स्थिति भी उसके अंदर होनी चाहिए। विद्यार्थियों में प्रोत्साहन बनाए। अगर विद्यार्थी कुछ सीख नहीं पा रहा, हाँ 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 सही कर रहे हो, सही कर रहे हो, तो उसे सिखाने और प्रोत्साहन करने की कोशिश करे और लेखन कार्य जो करे एकदम स्पष्ट करे, बच्चे को समझ में आए, नहीं कि अरे सर जी ये क्या लिखे हैं, अरे सर जी ये क्या लिखे हैं, अरे सर जी ये क्या लिखे हैं। शिक्षण सामग्री का सही प्रयोग करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कब दृश्य श्रव्य सामग्री प्रयोग करना है, कब शब्द सामग्री प्रयोग करना है, कब पेंसिल यूज करना है, कब पेन यूज करना है, कि फाउंटेन पेन यूज करना है, उनका सही प्रकार से प्रयोग उसको पता होना चाहिए। उच्च चरित्र व नैतिकता। अब चरित्र व नैतिकता जो होती है शिक्षण की, शिक्षक की, वो क्या होनी चाहिए, सही होनी चाहिए। जैसे हम ही यहाँ पे शिक्षण कार्य करने आ रहे हैं और हमारी नैतिकता और चरित्र हमारा सही नहीं हो, हम किसी के चक्कर में रहे, अरे हम्म, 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 तो वो क्या है, अच्छा शिक्षक नहीं है। ठीक है, शिक्षक के अंदर उच्च चरित्र व नैतिकता होनी बहुत ही आवश्यक है, खासकर कक्षा में उच्च चरित्र व नैतिकता होनी चाहिए। उच्च व्यक्तित्व होना चाहिए। वही बात है, व्यक्तित्व आपका अच्छा होना चाहिए, सभी के प्रति आदर, सम्मान, सहयोग, लोकतांत्रिक शिक्षा, जाति, धर्म और इन सब में भेदभाव नहीं करना चाहिए। अच्छा संप्रेषण कौशल, मतलब जो मैं पढ़ाऊँ वो आप लोगों को समझ में आ जाए तो वही क्या है, अच्छा संप्रेषण कौशल। उद्दीपन परिवर्तन कौशल, तो हमने उद्दीपन परिवर्तन मतलब जिस टॉपिक को जैसे पढ़ा रहे हैं वो ऐसे ही आपका भाव भी होना चाहिए। अब देखिए अगला, निम्न में से कौन सा शिक्षण कौशल से संबंधित है? तो देखिए श्यामपट्ट पर लिखना, प्रश्न पूछना, प्रश्नों को हल करना, इनमें से कोई नहीं। तो है तो सभी, लेकिन सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट कौशल है प्रश्न पूछना, यानी सक्रियशीलता। सक्रियशीलता, सक्रियशीलता कौशल में ही प्रश्न पूछना आता है। और श्यामपट्ट पर लिखना यानी स्पष्ट लेखन भी आ जाता है। प्रश्नों को हल करना, भाई विषय वस्तु के बारे में ज्ञान रहेगा तो प्रश्नों को हल भी कर लेगा, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है प्रश्न पूछना और प्रश्न बताना। ठीक है दोस्तों, तो ये हुआ आपका शिक्षण कौशल। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे शिक्षण के सिद्धांत।